Hello everyone, welcome to Adarsh Academy. इस वीडियो में हम बात करेंगे Allahabad highcourt में जो नई भर्ती आई है ARO की, उसी के बारे में, उसके syllabus के बारे में, क्योंकि आपकी क्लासेस अब कंटिन्यू यहाँ पर स्टार्ट हो रही है। मॉर्निंग में डेली 9 बजे आपकी क्लास आएगी। तो आज पहले थोड़ा सा इंट्रो क्लास है और यहाँ पर हम syllabus की बात कर लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं और क्या क्या चीज़ें हमको पढ़नी है और नोट्स आपको कैसे मिलेगा, सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर आपको पता चलेगा। इस परीक्षा में Negative marking है या नहीं, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको बताऊँगा मैं इस इंट्रो क्लास में, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले जान लीजिए कि यहाँ पर जो परीक्षा होगी वो 2 स्टेज में होगी, ठीक है। पहला जो स्टेज होगा वो आपका ऑफलाइन होगा, यानी आप परीक्षा सेंटर पर जाएंगे, आपको OMR seat मिलेगी, उस पर आपको उत्तर देना होगा। और दूसरा जो है वो ऑनलाइन होगा, वो कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट होगा, जो आपको कंप्यूटर चलाने आता है उसमें कई चीज़ों को मतलब टाइपिंग कराया जाएगा, तो उस चीज़ों पर आधारित जो है आपका स्टेज 2 होगा। स्टेज 3 जो होता है वो इंटरव्यू होता है, लेकिन इसमें इंटरव्यू की सुविधा नहीं है। तो मतलब केवल 2 स्टेज हैं, स्टेज 1 और स्टेज 2। स्टेज 1 में आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे OMR sheet में, इसमें टोटल 200 क्वेश्चन होंगे और 200 नंबर के होंगे, ओके। और जो आपको समय मिलेगा वो 2.5 घंटे का, 2.5 आवर, यानी कि 2 और आधा, यानी कि 2.5 घंटे मिलेंगे, मतलब 150 मिनट आपको मिलेगा। और एक चीज़ हमेशा याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पर जो आपका पहला जो पेपर हो रहा है स्टेज 1 का, स्टेज 1 में एक ही पेपर है, ठीक है, तो उसमें आपको Negative marking नहीं है, ठीक है। कई बार कंफ्यूजन होता है, लोगों को पूछते हैं कि सर ARO में Negative marking है या नहीं, तो यहाँ पर Allahabad highcourt का जो ARO का एग्ज़ाम है उसमें Negative marking बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो Negative marking के बारे में नहीं सोचना है, मतलब आपको सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। चलिए अब बात करते हैं स्टेज 2 के बारे में। स्टेज 2 जो है ये आपका कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट है, इसमें 50 नंबर के क्वेश्चंस रहेंगे और 15 मिनट आपको मिलेगा। इसमें आपको 500 वर्ड का एक जो है चार्ट दिया जाएगा इंग्लिश का, उसको आपको हूबहू वैसे ही टाइप कर देना है 15 मिनट में, ठीक है। तो बस ये इसमें रहेगा, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि स्टेज 1 और स्टेज 2 में क्या है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम syllabus के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप ध्यान से देख सकते हैं, no interview shall be held for selection, यानी कि यहाँ पर इंटरव्यू भी नहीं है और Negative marking भी नहीं है। तो चलिए syllabus के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि हमको syllabus के अनुसार ही पढ़ाई करनी है। तो देखिए, जैसा कि स्टेज 1 की बात करें तो इसमें 200 नंबर का क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, और आपको 2 घंटे 30 मिनट दिए जाएंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप यानी बहुविकल्पीय प्रश्न आपको मिलेंगे, यानी 4 ऑप्शन रहेगा, एक सेंटेंस रहेगा, उसके 4 ऑप्शन रहेंगे, उसमें चूज करना होगा। तो syllabus में देख लीजिए, टोटल 200 नंबर का पेपर रहेगा, 200 क्वेश्चन, यानी कि एक क्वेश्चन जो है ईच क्वेश्चन 1 नंबर का, ठीक है। तो यहाँ पर जनरल साइंस यानी कि जो सामान्य विज्ञान है उससे रिलेटेड आपके क्वेश्चंस आएंगे। इंडिया, हिस्ट्री ऑफ इंडिया यानी भारत का इतिहास, इंडियन नेशनल मूवमेंट यानी कि जो भारत के राष्ट्रीय आंदोलन थे। उसके अलावा इंडियन पॉलिटी यानी भारतीय संविधान जो है, ठीक है, राज्य व्यवस्था, इकोनॉमी अर्थव्यवस्था और कल्चर यानी कि कला और संस्कृति जो है उससे रिलेटेड। इसके अलावा Indian agriculture, commerce and trade, ठीक है, तो भारतीय कृषि, व्यापार और जो व्यवसाय है, ठीक है, वाणिज्य है, व्यापार है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो इंडियन के बारे में ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा पॉपुलेशन जो मैं आपको पढ़ाऊंगा, इकोलॉजी एंड अर्बनाइजेशन इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है, मतलब भारत में जो है अर्बनाइजेशन, शहरीकरण जो हो रहा है उससे रिलेटेड, इकोलॉजी, ठीक है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके परीक्षा में बनेंगे। इसके अलावा आपका ज्योग्राफी रहेगा जिसमें वर्ल्ड ज्योग्राफी और इंडियन ज्योग्राफी, इसके साथ साथ भारत में रिसोर्सेज जो पाए जा रहे हैं जैसे खनिज संसाधन वगैरह, ठीक है, थोड़ा सा जो कारखाने वगैरह हैं, ठीक है, तो इनके बारे में आपको वहाँ पर पता होना चाहिए, उससे रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे। इसके अलावा करंट अफेयर रहेगा, नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर। उसके अलावा जनरल इंटेलिजेंसिया यानी कि इसका मतलब है एक तरह से आप रीजनिंग समझ सकते हैं, ठीक है, तो रीजनिंग से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन होगा, रीजनिंग के लिए भी परेशान नहीं होना है। क्लासेस ऑलरेडी चल रहे हैं और भी क्लासेस मैं कवर कराऊंगा कि क्या क्या चीज़ें इसमें आती हैं, ठीक है। मैं आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी पेपर दिखाऊंगा कि किस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं। इसके अलावा आपका स्पेशल नॉलेज रिगार्डिंग एजुकेशन, मतलब आपकी पढ़ाई से रिलेटेड जो स्पेशल नॉलेज होते हैं, हालांकि उतना ध्यान नहीं देना है, वो आपका बेसिक नॉलेज ही होता है। इसके अलावा आपका culture, agriculture, industry, trade, living, social tradition Uttar Pradesh, यानी कि यूपी के जितने भी important special current affair UP के, यूपी का जीके, उन सारी चीज़ों को भी आपको पढ़ना है। मतलब एक तो आपको नेशनल लेवल का जीके पता होना चाहिए, इसके साथ साथ आपको यूपी का भी जीके पता होना चाहिए, क्योंकि यूपी के एग्जाम दे रहे हैं तो आपको यूपी के बारे में पता होना चाहिए सारी चीज़ें। उसके अलावा आपका जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी, यानी कि हिंदी और इंग्लिश से भी क्वेश्चंस रहेंगे, जो जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी के क्वेश्चन होते हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम में उस तरीके के, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन बहुत कम होते हैं, इनकी संख्या ज़्यादा नहीं होती, बट हाँ ये क्वेश्चन जरूर एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके अलावा एलिमेंट्री नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, यानी कि कंप्यूटर के जो नॉलेज होते हैं, बेसिक नॉलेज, वो भी यहाँ पर रिक्वायरमेंट होते हैं स्टेज 1 एग्जाम में, ठीक है। मतलब आपसे पूछ लेगा कि कंट्रोल आल्ट दबाने पे क्या होगा, कंट्रोल शिफ्ट दबाने पे क्या होगा, कंट्रोल एस दबाने पे क्या होगा, इस तरीके के क्वेश्चंस और भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, ठीक है। जैसे सीपीयू का फुल फॉर्म, तो बेसिक जो क्वेश्चन है वो भी इसमें शामिल किए जाते हैं। तो ये हो गया आपका स्टेज 1 का syllabus. स्टेज 2 की बात करें तो इसमें आपको 15 मिनट का समय मिलता है, 50 नंबर का होता है और यहाँ पर कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट दिया जाता है। आपको 500 वर्ड में, एक पेज में 500 वर्ड लिखे रहते हैं इंग्लिश में, उसको आपको हूबहू टाइप करना होता है, कहीं पे कामा, इन्वर्टेड कामा सब लगे रहते हैं, उसको ध्यान में रखते हुए 15 मिनट में आपको टाइप करना होता है। ओके, तो आपको 50 नंबर जो है स्टेज 2 में ओवरऑल रहता है, आपको कम से कम स्टेज 2 में 17 नंबर लाने हैं, तब जाके आप यहाँ पर पास होंगे। अब देखिए कई लोगों के मन में क्वेश्चन उठने लगा होगा कि कट ऑफ क्या है, तो कट ऑफ के बारे में अभी कुछ भी चर्चा नहीं करेंगे, ठीक है। मैं कट ऑफ का स्पेशल वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा कि जो पिछले भी एग्जाम हुए थे, क्योंकि लास्ट एग्जाम जो हुआ था वो 2016 का एग्जाम हुआ था, ठीक है। 2016 का जो ARO का एग्जाम था हाई कोर्ट का, तो उसका एग्जाम हुआ था, और अब ये आपका 2018 वाला है जो 2019 में होने जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ याद रखना है, यानी कि टोटल जो है वो 250 नंबर, स्टेज 1 और स्टेज 2 मिला के 250 नंबर के आपके ग्रैंड जो टोटल आपके मार्क रहेंगे वो इतने रहेंगे। ओके, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। और जो फाइनल मेरिट बनेगी वो आपका स्टेज 1 और स्टेज 2 को मिलाकर बनेगी, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो मैंने इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दिया कि एक तो Negative marking नहीं है, इंटरव्यू नहीं है, 2 स्टेज में परीक्षा होगी। पहला जो है वो आपका ऑफलाइन होगा, एग्जाम सेंटर पे आपको जाना है, एडमिट कार्ड आएगा, आपको एग्जाम देना होगा। और स्टेज 2 भी जो है वो ऑनलाइन होगा, मतलब ये भी एक सेंटर पे ही जाना होगा, लेकिन वहाँ पर आपको कंप्यूटर पर देना होगा, ठीक है। तो वहाँ पर आपको टाइपिंग करना होगा कंप्यूटर पे, 15 मिनट में आपको 500 वर्ड टाइप करने होंगे, 50 नंबर का ये चीज़ होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सिलेबस के बारे में आपको बता दिया, सिलेबस और पढ़ाई के बारे में। अब देखिए, मैं डेली करंट अफेयर करा रहा हूँ, ठीक है। डेली सुबह आपको 5 बजे करंट अफेयर की वीडियोज़ मिल रही है, तो वो करंट अफेयर की वीडियोज़ आपके एग्जाम के दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होगी। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि अगर 40 क्वेश्चंस आपके बन रहे हैं, ठीक है, तो लगभग 37 या 38 मान सकते हैं, ठीक है। इतने क्वेश्चंस मेरे वीडियो से ज़रूर बनेंगे, और अगर नहीं बनता है तो मुझे लगता है कि फिर मैं ऐसा गारंटी के साथ मैं कहता हूँ कि बनेगा ही बनेगा, ठीक है। ऐसा है ही नहीं कि बने ना, क्योंकि मैंने सिलेबस को देखा है और सारी चीज़ों को कवर किया है, ठीक है। मैं जितने भी एग्जाम के लिए करंट अफेयर कवर करा रहा हूँ डेली बेसिस पे, उसे बाहर क्वेश्चंस बनेंगे ही नहीं, ठीक है। और इसके अलावा मैं लास्ट में एग्जाम के समय भी आपको top most current affair provide कर दूंगा, और PDF जो है आपको telegram ग्रुप में मिलता रहेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा आपका जो ये जीके और जीएस वगैरह का जो पोर्शन है उसके लिए मैं स्पेशल वीडियो प्रोवाइड करूंगा। डेली मॉर्निंग में 9 बजे आपको इसी टाइम पे आपको वीडियोस मिलते रहेंगे डेली बेसिस पर, और सारी चीज़ों को मैं कवर कराऊंगा एक एक चीज़ को, ठीक है। तो आप लोग हमारे साथ बने रहिए, और जितने लोग भी नए हैं नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी वीडियोस अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दें, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, ताकि सभी लोग क्लास के बारे में जान जाएं और क्लास के साथ जुड़ जाएं। ओके, तो चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं, और कल से हमारी क्लासेस कंटिन्यू रहेंगी। इसके अलावा वेरियस एग्जाम के लिए हमारे इस चैनल पर प्रिपरेशन कराए जा रहे हैं, तो आप Visit करके उनका पूरा का पूरा लाभ उठा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर अपने कल के वीडियो में। मॉर्निंग 9 बजे आपका ये क्लास चलता है, तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।